गधे के पेट से कुछ ऐसा निकला जिसे देख सब हैरान रह गए एक बर एक गरीब इंसान था जो कि भगवान में बहुत विश्वास करता था वो पूरी आस्था के साथ भगवान की पूजापाट क्या करता था वो नियम से रोज मंदिर जाय करता था मंत्र पढ़ता जाप करता और भगवान को अपनी जिंदिगी के लिए धन्यवाद देता था लेकिन वो एक गरीब इंसान था उसके पास कभी-कभी खाने के लिए पैसे नहीं होते थे रोज भगवान के सामने हाथ जोड़ कर प्रार्थना करता था यह भगवान तो हमेशा गरीबों के सुनता है तेरी लीला अपरम पार है तेरे चमतकारों से दुनिया अंजान नहीं है तो कुछ ऐसा कर जिससे के मेरी भी गरीबी दूर हो जाए उस इंसान की तीन जवान बेहने, दो बेटियां, बूड़ी मा और एक बीवी थी उसके सिर्फे इतने लोगों की जिम्मधारी थी तीन जवान बेहनों की शादी भी उसे ही करने थे साथी दो वेटियों की अच्छी परवरिश की जिम्यदारी भी उसके ही उपर थे उसका कहीं भी काम धंदा ठीक से नहीं चल पा रहा था वो बहुत मेहनत करता था, कोशुश करता था लेकिन कहीं से भी इतनी कमाई नहीं उपाती कि घर का खर्चा ठीक से चलाया जा सके लेकिन इतना सब होने के बाद भी उसका विश्वास कभी उपर वाले से कम नहीं हुआ वो नियम से मंदिर जाया करता था, पूजा पाठ किया करता था और जोली फैला कर भगवान से अपने लिए एक अच्छी जिंदिगी मंगा करता साथी तीज तेओहर पे वरत भी किया करता था और मंदिर जाकर बराबर भगवान के दर्शन करता था फिर एक दिन ऐसा हुआ कि वो बहुत बिमार हो गया, वो बिस्तर से उठकर काम पर जाने के स्थिति में नहीं था घर की हालत तो वैसे ही ठीक नहीं थी, उसके बिमार हो जाने की वज़ज़ से जो दो पैसे घर में आते थे, वो भी आने बंद हो गए अब घर वालों के पास कोई चारा नहीं बचा था, तब इसकी तीनों जवान बेहनों को बाहर काम करने जाना पड़ा, क्योंकि घर का खर्च तो चलाना ही था खाने के भी लाले पड़ चुके थे, एक वक्त की रूटे मिल पाना भी मुश्किल हो रहा था, तब तीनों बेहनों नहीं बाहर जाकर काम करना बेतर समझा दोस्तों ये इनसान कभी नहीं चाहता था कि उसके रहते कभी उसकी बेहनों को काम पे जाना पड़े पर उसके सामने कुछ ऐसे हालात पैदा हो गया थे कि वो खुद से मजबूर हो गया था ये सब देखकर वो इनसान बुरी तरह से तूट गया उसे बिलकुल भी अच्छा नहीं लग रहा था कि उसके बेहनों को काम पे जाना पड़ रहा है लेकिन उसके स्थित इतनी खराब थी कि वो खुद उठकर काम नहीं कर सकता था इस बात ने उसे बहुत ज्यादा परिशान कर दिया वो भगवान के सामने बेबस खड़ा था और उपर वाले को बोलने लगा कि भगवान के अपने क्या किया वैसी ही मेरी स्थित इतनी ज्यादा खराब थी अब मेरे बिमार हो जाने की वज़ा से मेरी बेहनों को बाहर जाकर काम करना पड़ रहा है मुझे क्यूं इतनी तकलीफ दे रहा है तू उपर वाला तू तो सब कुछ देने वाला है और सब कुछ दे सकता है कुछ ऐसा चमतकार करके मेरी माली हाला ठीक हो जाए मेरा इतना विश्वास है तेरे उपर इस विश्वास को तूटने मत देना दोस्तों इस व्यक्ति को अपने भगवान पर पूरा भरोसा था कि उसके इस मुश्किल घड़े में उसका साथ भगवान जरूर देंगे और हुआ भी कुछ ऐसा ही एक दिन जब वो आदमी पूरी तरह से ठीक होकर अपने नियमानुसान मंदिर जाता है पूजा पाठ करता है मंत्र और जाब करता है और भगवान से मांगता है कि हे भगवान अब तो कोई चमतकार कर मेरे उपर मेरी तीनों बहनों की शादी की जिम्मेदारी है इतनी बुरी हालत में मैं कैसे उन तीनों की शादी करपाऊंगा ना कैसे अपनी जिम्हदारी निभा पाऊंगा जब मेरे पास देने के लिए कुछ है ही नहीं ये भगवान कमसे कर मेरे स्थेती को देख कर ही मुझे रहम खा ले मेरी बूडी मा की दवाईयों पे खर्च मेरे बच्चों की परवरिश और मेरी तीनों बेहनों की शादी का खर्च उठाने की हालत में मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ कुछ ऐसा चमतकार कर जिससे कि मेरा विश्वास तुछ पे हमेशा बना रहा है इतना बोलते बोलते उस इंसान के आँखों में आसू आ जाते है क्योंकि उसके स्थेती इतनी ज्यादा खराब होते है कि भगवान के सामने आते ही वो रोने लगता है वो अपनी पूजा खत्म करके जब जा रहा होता है तभी मंदिर के बाहर उसे एक आदमी मिलता है जिसके पास एक गधा होता है वो आदमी बोलता है कि भाई साब मुझसे ये गधा खरीद लो तब वो गरीब इंसान उस आदमी के सामने हाथ जोड़कर बोलता है कि भाईया मैं गधे को खरीदने के हालत में बिल्कुल भी नहीं हूँ मेरे पास एक रुप्या भी नहीं है कि मैं इस गधे को खरीदने के लिए दे सकूँ तब गधे का मालिक उससे कहता है कि भाईया आप अभी इस गधे को ले जाओ जब इस गधे से आपकी जो भी कमाई होगी उसके बाद आप मुझे इस गधे की कीमत दे देना इस बात को सुनकर वो गरीब आदमी सोचता है कि हो सकता है कि इसके पीछे भगवान की ही कोई लीला चुपे हो तो गो उस आदमी से गधे को ले लेता है गधा पाकर उस आदमी को लगता है कि अब शायद मेरे घर की हालत थोड़ी सुधर जाएगी क्योंकि इस गध्य के जरीए मैं कुछ अच्छी कमाई करपाऊंगा अगले दिन वो आदमी गध्य को लेकर मंडी जाता है जहां पर उसे कुछ सामान ढूने का काम मिल जाता है और उसकी थोड़ी बहुत कमाई शुरू हो जाते है जसे कि घर में कम से कम दो वक्त की रोटी आने लगते है दोस्तों भले ही उसके पास बहुत सारे पैसे ना आये हो पर इन थोड़े से पैसो नहीं उसको एक उमीद के किरन दे दे उसे लगने लगा कि शायद इस गधे को खुद भगवान नहीं उसे मदद करने के लिए भेजा है अब ये गधा ही उसकी सारी मुसीबतों से उसे निकालेगा दोस्तों जब सब कुछ अच्छा ही चल रहा होता है वैसे ही एक दिन वो गधा बहुत बिमार हो जाता है उस गधे की हालत वक्त के साथ बिगरती जा रहे थी जसकी वज़ा से अब वो गधा काम करने लाइक भी नहीं बचा था तब ही कुछ लोग बोलते हैं किसे जैनवरों के डॉक्टर को दिखाना चाहिए वो आदमी जब गधे को डॉक्टर के पास लेकर जाता है तब डॉक्टर उसका चेकप करने के बाद बताते हैं कि इस गधे के पेट में कुछ है जिसकी वज़ा से ये बिमार हो गया है और इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा नहीं तो इसे बचाना मुश्किल हो जाएगा जब डॉक्टर उस गधे का ऑपरेशन करते हैं तब उसके पेट में से कुछ धातू जैसी कड़क चीज का कोई टुकड़ा निकलता है लेकिन ऑपरेशन करते करते डॉक्टर गधे को नहीं बचा पाते और गधा मर जाता है और मनीमन कहने लगता है कि ए भगवान ये तुने क्या किया एक ही तो कमाई का जर्या मिला था वो भी छेन लिया इसी बात के साथ डॉक्टर उसे वो धातू का टुकड़ा भी देते हैं जो कि गधे के पेट से निकाला गया था वो आदमी उस टुकड़े को लेकर घर चला जाता है और रोने लगता है रोते रोते भगवान को बोलता है कि क्यूं एक उम्मीद की केरन दिखाए थी अगर उसे वापस चिनना था गधे को मेरे पास क्यूं भेजा था अगर कुछे दिनों में उसे मरना था था तो यह बोलते बोलते उसके हाथ से वो धातू का टुकड़ा नीचे गर जाता है जैसे ही वो धातू का टुकड़ा नीचे गरता है उसके ओपर की परट तूट जाते है और अंदर से चमकती हुई कोई चीज निकलते है जो कि सोने की तरह देखते है वो आदमी सोचता है कि शायद ये सोना ही है और उसे लेकर दुकांदार के पास आता है जब वो दुकांदार को वो धातु का टुकडा देता है तो दुकांदार उससे पूछता है कि ये तो बहुत पुरानी कोई कीमती धातु लगती है कहां से मिला ये तुम्हें तब वो आदमी सोचता है कि अगर मैंने उसे बताया कि ये गधे के पेट से मिला है तो ये मेरी बात पर विश्वास नहीं करेगा इसलिए वो दुकानदार को बोलता है कि ये मेरे पिताजी के पुराने सामान में से निकला है तब दुकानदार उसे बताता है कि ये बहुत पुष्टैनी और कीमती सोना है जिसकी कीमत भी बहुत अच्छी है तब भी वो आदमी उस धातु की अच्छी खासी रकम लेकर धातु दुकानदार को बेच देता है और पैसे लेकर घर चला जाता है घर पहुँचकर वो भगवान को अंगिनत धन्यवाद देता है कि भगवान तेरे घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं तो कैसे भी और कहीं से भी चमतकार कर सकता है दोस्तों आपको एक हानी कैसी लगी हमें नीचे कॉमेंट्स में जरूर बताएं अगर आपको एक हानी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने सभी दोस्तों और रिष्टिदारों के साथ इससे शेर जरूर करें अगर आपको इस तरह की इंट्रस्टिंग विडियोज देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास लगे बेल आइकन को अन जरूर कर लीजेगा जिससे कि आपको हमारे इस तरह की विडियोज की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँचते रहे हैं धन्यवाद